आप सभी छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम लेकर के आ चुके हैं कक्षा छः का दिनांक 19 अप्रैल को जो विषय सामाजिक विज्ञान का पेपर होने वाला है, उसके लिए 110 परसेंट आपका रियल क्वेश्चन पेपर। जी हाँ छात्रों, और साथ ही आपको इस वीडियो में इसका पूरा का पूरा सॉल्यूशन दिया जाएगा क्वेश्चन नंबर एक से लेकर 24 तक, जो कि आपको ऐसा वीडियो पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा। कई और वीडियो आप देखे हुए तो आपको पार्ट एक, पार्ट दो और पार्ट थ्री वहाँ पर दिए जा रहे हैं, लेकिन इस वीडियो में हम पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर कक्षा छः के सामाजिक विज्ञान का एक से लेकर 24 तक का पूरा का पूरा सॉल्यूशन छात्रों इसी वीडियो में आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो छात्रों दिल थाम कर बैठ जाइए और वीडियो को अंत तक देखिए और साथ ही इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो। तो चलिए छात्रों, ज़्यादा बात ना करते हुए वीडियो को हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, ये आपका कक्षा छः का वार्षिक मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 का खंड अ का देखिए क्वेश्चन पेपर है, जो आपको लिखित परीक्षा के रूप में 19 अप्रैल को देखने को मिलेगा। 110% गारंटी है। विषय आपका देखिए सामाजिक विज्ञान है, जो हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए है। देखिए छात्रों, सबसे पहले आपको विद्यार्थी के नाम में अपना नाम, जैसा कि आप हर पेपर में कर रहे हैं, पिता के नाम में पापा का नाम, कक्षा आपको यहाँ लिखनी है छः, और साला के नाम में आपको यहाँ पर अपना जो है स्कूल का नाम लिख लेना है। इस प्रकार देखिए छात्रों, आपको इंटरफेस आता है हर क्वेश्चन पेपर में। इस पर हम ज़्यादा ध्यान नहीं देखेंगे, हम सीधे सीधे हम क्वेश्चन पेपर की तरफ बढ़ेंगे। तो देखिए कुछ इस प्रकार से आपके हम पूरे पहले क्वेश्चन दिखा देते हैं। देखिए आपके लिए एक एक से अलग अलग से फोटो क्लिक की गई है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। देखिए क्वेश्चन नंबर एक है आपका यहाँ पर। पहले मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखा देता हूँ थोड़ा सा, फिर आपको आंसर बताऊंगा ताकि आपको यकीन हो जाए। देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, ये दूसरा क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं छात्रों। इसी प्रकार देखिए हम आगे बढ़ेंगे तो आपका देखिए तीसरा क्वेश्चन पेपर, तीसरा क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं, चौथा क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी प्रकार देखिए आपका आगे यहाँ पर आपको लॉन्ग क्वेश्चन के पूरे पूरे 24 तक के आंसर मिलने वाले हैं। पांचवा क्वेश्चन, छठवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं। छात्रों पूरा का पूरा 110% आपका रियल क्वेश्चन पेपर है। आपको देखिए इस ये आठवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं, नौवां क्वेश्चन आपका यहाँ पर है। इसी प्रकार देखिए आपका यहाँ पर दसवां क्वेश्चन हम देख लेते हैं। देखिए दसवां क्वेश्चन छात्रों आपका ये है कुछ इस प्रकार से। और इसके बाद जो 11 से लेकर 24 तक के क्वेश्चन है उनके भी आपको वो पूरे क्वेश्चन जो है आंसर सहित हम देंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। ऐसा कुछ पेपर हमने देख लिया, अब हम सीधे सीधे आंसर की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए छात्रों देख लेते हैं हम पूरे इनके आंसर। तो देखिए आपको यहाँ पर सबसे पहले कुछ इस प्रकार से दिया रहता है छात्रों कि यहाँ से वर्कशीट पर कार्य प्रारंभ करें। खंड आ का आपका देखिए बहुविकल्पी प्रश्न है। निर्देश आपको ये प्रश्नों को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो छात्रों देखिए पहला क्वेश्चन आपको है नौपाषाण काल में। देखिए छात्रों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नौपाषाण काल में ओखली और मूसल का उपयोग किया जाता था। तो देखिए चार ऑप्शंस आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर आपको लिख देना है अनाज पीसने में। अनाज पीसने में आपको लिख देना है, आपका एक नंबर यहाँ पर पक्का हो जाएगा और पूरे के पूरे 60 अंक छात्रों आपको हम दिलवा के रहेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिए। इसके बाद देखिए आपका सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन छात्रों आपको कुछ इस प्रकार पूछा जाएगा, वैद्य प्रसिद्ध वैद्य चरक द्वारा लिखित पुस्तक का नाम है। तो देखिए पहला चरक संहिता, आचार संहिता, देखिए अथर्व संहिता या फिर ऋग्वेद संहिता। तो इसका आंसर हो जाएगा छात्रों चरक संहिता, ये आपको इसमें लिख देना है, कोई ए वाला ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, चरक संहिता। इसके बाद छात्रों देखिए दूसरा देख लेते हैं हम लोग, तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं हम इसके बाद। तो देखिए महाजनपद काल में राजाओं द्वारा प्राप्त कर नीति का की राशि का उपयोग किया जाता था। तो देखिए चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, मैं सीधे सीधे आपको आंसर बताते चलूंगा ताकि आपका भी टाइम वेस्ट ना हो। इसमें आपको भर देना है बी वाला, जनता के कल्याण पर। बी वाला ऑप्शन छात्रों इसका सही उत्तर हो जाएगा, जनता के कल्याण पर, यह आपको इसमें उत्तर लिख देना है। इसी प्रकार आपका चौथा क्वेश्चन है कि प्राचीन कलिंग राज्य वर्तमान भारत के किस राज्य का हिस्सा है, आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका छात्रों देखिए चार ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं यहाँ पर, बिहार, उड़ीसा, झारखंड या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छात्रों उड़ीसा। उड़ीसा इसमें आपको आंसर लिख देना है, इसका एक जो है हंड्रेड परसेंट जो है सही उत्तर है। इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ेंगे तो आपका देखिए पांचवा क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं। पांचवें क्वेश्चन में छात्रों आपको पल्लवों की राजधानी थी पूछा गया है, कौन सी थी? देखिए को आपका ऑप्शन है ऐहोल, लिच्छवी, कांचीपुरम में अभी थानेसर। तो इसका आंसर हो जाएगा छात्रों आपका कांचीपुरम। कांचीपुरम आपको आंसर लिख देना है आपके यहाँ पर, एक नंबर आपका फिर से पक्का। इसी तरीके से आपको 60 में से 60 नंबर हम आपको दिलवा कर रहेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिए, आप टॉपर बनकर ही निकलोगे। इसके बाद देखिए छठवां क्वेश्चन है, इनमें से मानचित्र का घटक नहीं है। ऑप्शन है देखिए दूरी, ग्लोब, दिशा या फिर प्रतीक। तो इसका आंसर आएगा छात्रों आपका ग्लोब। ग्लोब जो है आपका मानचित्र का घटक नहीं है, ये आपको लिख देना है। इसके बाद देखिए आपका सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन कुछ इस प्रकार आएगा, अंटार्कटिका महाद्वीप में मानव का स्थायी निवास नहीं होने का क्या कारण है? तो आंसर आपको लिखना है छात्रों कुछ इस प्रकार से, देखिए आपको लिखना है सी वाला, यहाँ हमेशा बर्फ जमी रहती है, ये इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा। सातवें का आंसर आपको इसमें सी लिख देना है। इसी प्रकार छात्रों देखिए आपका आठवां क्वेश्चन हम देख लेते हैं। आठवां क्वेश्चन है कि भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है कौन सी है? तो इसका हो जाएगा छात्रों आपका अरावली। अरावली इसका राइट आंसर हो जाएगा। चार ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अरावली इसका राइट आंसर आपको लिख देना है। इसी प्रकार छात्रों आपका नौवां क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा स्थानीय सरकार का अंग नहीं है? तो छात्र देखिए चार ऑप्शन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका राज्यपाल। राज्यपाल इसमें सही उत्तर आपको भर देना है। इसी प्रकार देखिए छात्रों आपका देखिए दसवां क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। दसवां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर बोला जाएगा कि लोकतंत्र में सरकार के कामकाज का विरोध करने का तरीका उचित नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा छात्रों आपको डी वाला, तोड़ फोड़ व हिंसा। ये इसका आपका राइट आंसर है। आपके देखिए यहाँ पर सही विकल्प दसों के दस यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। क्वेश्चन नंबर दस के बाद देखिए छात्रों आपको कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आएगा। देखिए आपको एक भी डाउट्स नहीं होना चाहिए, पूरा का पूरा रियल पेपर है। आपके लिए मैंने आंसर तैयार किए हैं, इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है। पूरे के पूरे यही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। यदि नहीं मिलते हैं तो आप हमारे इस चैनल को कल आके अनसब्सक्राइब कर देना, मैं पूरी गारंटी दे रहा हूँ आपको यही क्वेश्चन जो है आने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए ताकि आपको पूरे पूरे आंसर मिल सके। देखिए पूरा का पूरा रियल पेपर है, आपको किसी भी दूसरी वीडियोस को देखने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए छात्रों, कुछ इस प्रकार से आपको पहला क्वेश्चन है कि पूरा स्थल से क्या आशय है, पूरा स्थल से क्या आशय आपको यहाँ पर बोला गया है। तो छात्रों आंसर आपको देखिए यहाँ पर दिख रहा है, पूरा स्थल, पूरा स्थल उस स्थान को कहते हैं जहाँ औजार और बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। ऐसी वस्तुओं का निर्माण लोगों, लोगों ने अपने काम के लिए किया था और वो बाद में उसे छोड़कर वहीं जो वहीं छोड़कर जो है चले गए हैं। देखिए इसका आंसर आपको पूरा दिख रहा है। देखिए इसके बाद आपका बारहवां क्वेश्चन है छात्रों, बारहवां क्वेश्चन क्या बोलता है आपसे कि पुरातात्विक प्रमाण के आधार पर बताइए कि इनाम गांव के लोग क्या काम और धंधा करते थे। तो छात्रों इसका आंसर देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको लिखना है इनाम गांव के लोग प्रमुख रूप से कृषि कार्य करते थे। इसका आपका सही आंसर है, आपको लिख देना है। इसी प्रकार छात्रों देखिए आपका, आपका तेरहवां क्वेश्चन यहाँ पर है। तेरहवां क्वेश्चन है कि पल्लव काल में सभा अपना कार्य किस प्रकार करती थी। तो आंसर आपको देखिए यहाँ पर दिख रहा है, पूरा आपको ये नोट कर लेना है। पल्लव नरेश कुशल योद्धा, विद्वान और कला प्रेमी थे। युवराज का पद अत्यंत महत्वपूर्ण था। पल्लव राजवंश का देखिए प्रशांत होता, प्रशान होता था और वह अपने अधिकार से भूमि दान दे सकता था। पल्लव सम्राट के पास अपनी मंत्री परिषद थी जिसकी सलाह से वह शासन करता था। इस प्रकार से छात्रों आपको तेरहवें क्वेश्चन का आंसर है पूरा लिख देना है, पूरा नोट करते जाना है आपको, पूरा का पूरा यही क्वेश्चन आपके सामने कल आपको अपने क्वेश्चन पेपर में मिलने वाला है। इसके बाद देखिए चौदह नंबर का क्वेश्चन है, उपनिषद में किन विचारों का समाकलन है। तो छात्रों आंसर आपको लिखना है, उपनिषद में परमेश्वर, परमात्मा, ब्रह्म और आत्मा के स्वभाव का बहुत ही जो है दार्शनिक और ज्ञानपूर्ण जो है वर्णन किया गया है, दिया गया है। इस प्रकार से छात्रों आपको यहाँ पर चौदहवें क्वेश्चन का आंसर ये पूरा लिख लेना है। इसी प्रकार से देखिए आपका पंद्रहवां क्वेश्चन आपको क्या आएगा कि अक्षांश रेखाओं की विशेषताएं लिखिए। अक्षांश रेखाओं की विशेषता आपको यहाँ पर लिखनी है। तो छात्रों देखिए आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है, अक्षांश रेखाओं की विशेषताएं हेडिंग डालना है। ये रेखाएं पूर्व से पश्चिम की दिशा में विषुवत रेखा के समांतर खींची जाती है। ये पूर्ण वृत्ताकार होती है। दो अक्षांशों के बीच की दूरी समान होती है। विषुवत वृत्तों से ध्रुवों की ओर बढ़ने पर वृत्त छोटे होते जाते हैं। ये आपके जो अक्षांश रेखाओं की विशेषताएं हैं, इसको आपको पूरा लिख लेना है। इसी प्रकार छात्रों देखिए आपका सोलहवें नंबर का क्वेश्चन है कि रेखा मानचित्र किसे कहते हैं। तो आंसर आपको देखिए छात्रों यहाँ पर आपका पूरा का पूरा देखिए आंसर दिख रहा है, आपको इसको लिख देना है, नोट कर लेना है। लेखा मानचित्र की रचना रेखा विधि द्वारा होती है। मानचित्र पर जल के अंदर समान गहराई के बिंदुओं को मिलाकर खींची जाने वाली रेखा मानचित्र जो रेखाएं रेखा मानचित्र कहलाती है। ये आपके सोलहवें क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा, आपको ये पूरा लिख देना है। इसी प्रकार देखिए आपको समीर एक और समीर दो में कोई तीन अंतर लिखने को बोला जाएगा क्वेश्चन नंबर सत्रह में। ये आपका पूरा का पूरा रियल क्वेश्चन पेपर है, आपको डाउट्स नहीं होना चाहिए। ये देखिए इस प्रकार से आपको आंसर लिखना है। जब समीर एक को अंग्रेजी ज़्यादा अच्छी आती है, वह समीर दो हिंदी बोलता है। समीर एक हिंदू है, समीर दो मुसलमान है। समीर एक ने स्कूल में पढ़ाई की थी जबकि समीर दो स्कूल जाने का मौका नहीं मिला, वह अखबार बेचता था। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर छात्रों पूरा लिख देना है। इसी प्रकार से छात्रों देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह हम देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 18 है कि आपको यह क्यों लगता है कि लोगों में समानता होना जरूरी है, आपको यहाँ पर छात्रों बताना है। तो छात्रों इसका आंसर लिखना है, देखिए कुछ इस प्रकार से, भारत के संविधान के अनुसार यहाँ के सभी नागरिक को जाति, धर्म और भेदभाव, भाषा, भाषा और अभिव्यक्ति की समानता का अधिकार है। चूँकि भगवान की नज़रों में हम सब का जन्म समान रूप से हुआ है, इसलिए सभी इंसान को समान रूप से देखना चाहिए। इस प्रकार से आपको इसका आंसर पूरा लिख देना है। इसी प्रकार देखिए आपका बीसवां क्वेश्चन इसमें पूछा गया है कि प्राकृतिक वनस्पति किसे कहा जाता है। तो प्राकृतिक वनस्पति आपको देखिए आंसर यहाँ पर दिख रहा है छात्रों, पूरा का पूरा आंसर आपको नोट कर लेना है। प्राकृतिक वनस्पति तात्पर्य उन पौधों से है जो मानव की सहायता के बिना स्वयं वन्य अथवा प्राकृतिक अवस्था में उगते हैं। इसे अधिक स्पष्ट करें तो यह कहा जा सकता है कि विभिन्न पर्यावरण तथा परिवेशी के रूप में जो कुछ भी प्राकृतिक रूप से उगता है उसे प्राकृतिक वनस्पति कहते हैं। इस प्रकार से आपको बीसवें क्वेश्चन का आंसर भी पूरा नोट कर लेना है। इसी प्रकार छात्रों देखिए क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने हड़प्पा कालीन नगरीय व्यवस्था की विशेषताएं लिखिए आपको यहाँ पर बोला गया है। तो छात्रों इसका आंसर देखिए आपको यहाँ पर दिख रहा है, इस प्रकार से आपको लिखना है। हड़प्पा कालीन सभ्यता से कच्ची ईंटें पक्की ईंटें दोनों का प्रमाण मिलता है। सामान्यतः कच्ची ईंटों से सुरक्षा दीवार और सड़कें बनाई जाती थी, जबकि पक्की सड़कों से भवन इत्यादि बनाए जाते थे। यह ईंट निश्चित अनुपात देखिए चार अनुपात दो अनुपात एक में मिलती है। हड़प्पा सभ्यता में जो भी नगरीय व्यवस्था शहरी रूप स्वरूप देखने को मिलती है, ऐसी व्यवस्था किसी अन्य प्राचीन सभ्यता में देखने को नहीं मिलती। इस सभ्यता का नगर नियोजन ग्रिड पद्धति पर आधारित था। ये आपके देखिए आपके इक्कीसवें क्वेश्चन का पूरा आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से देखिए रेशम मार्ग की कहानी आपको क्वेश्चन नंबर बाईस में बोला जाएगा लिखिए करके, तो आपको आंसर देखिए कुछ इस प्रकार से पूरा लिखना है। रेशम मार्ग प्राचीन काल और मध्यकाल में ऐतिहासिक, व्यापारिक, सांस्कृतिक मार्गों का एक समूह था जिसके माध्यम से एशिया, यूरोप और अफ्रीका जुड़े थे। इसका सबसे जाना माना हिस्सा उत्तरी रेशम मार्ग में है जो चीन से होकर पश्चिम की ओर पहले मध्य एशिया में और फिर यूरोप में जाता था और जिससे निकलती थी एक शाखा भारत की ओर जाती थी। इस प्रकार से आपको बाईसवें क्वेश्चन का छात्रों आंसर लिख देना है, पूरा नोट करते जाना है। इसके बाद देखिए आपका तेईसवां क्वेश्चन है। तेईसवां क्वेश्चन आपसे क्या बोला जाएगा कि हमारे देश में वन्य जीवों के घटने के क्या कारण है तथा इनके संरक्षण के कोई दो उपाय आपको लिखने को कहे गए हैं। तो देखिए कुछ इस प्रकार से आपको लिख देना है पूरा आंसर, पूरा आंसर आपको इस प्रकार से लिख देना है छात्रों, ये आपका आंसर हो जाएगा। और आपको यहाँ दो कारण लिख लेने हैं। तो देखिए वन्य जीवों के प्राकृतिक आवासों को बिना नुकसान पहुँचाए नियंत्रित करना संरक्षण के का एक उपाय है। दूसरा लिखना है वन्य जीवों के शिकार पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाना है। आपके तेईसवें क्वेश्चन का आंसर आपको वीडियो को रोककर पूरा आंसर नोट कर लेना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस है। क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या है, सरकार को कानून के रूप में सबके लिए नियम बनाने की आवश्यकता क्यों है। तो छात्रों आंसर आपको दिखना है, सरकार को कानून के रूप में सबसे, सबसे लिए कानून बनाने की ज़रूरत इसलिए क्योंकि देश में सभी लोग इकट्ठे रहते हैं और काम करते हैं, तो सबके लिए एक, एक व्यवस्था की आवश्यकता होती है। इसके आगे आपको लिखना है देखिए, जिससे आवश्यक निर्णय लिए जा सके, देश के संसाधन पर नियंत्रण रखने के लिए भी सरकार को कुछ नियम बनाने पड़ते हैं ताकि सभी लोग इन संसाधनों का उपयोग कर सके। इस प्रकार से छात्रों आपको 24 के 24 क्वेश्चन यहाँ पर मिल चुके हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो कक्षा छठवीं में पढ़ रहे हैं। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ। जब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, बाय।